बिलासपुर कस्वा जो पुराने जमाने में स्किरर इस्टेट के नाम से जाना जाता है यहां के बारे में बताते हैं कि राजा इसकिनर ने यहां पर शासन किया यहां पर किला भी है बताया जाता है कि अंग्रेजी शासकों ने यहां पर जो गलियां बनाई हैं चोक के पास में से हर गली जो है किसी ना किसी गली में निकलती है हम यहां कुछ लोगों से बातचीत करेंगे इस कस्वे के बारे में इसके कारोबार के बारे में लोग चिंतित हैं कि यहां का कारोबार अब ढट रहा है यह बिलासपुर का मेन बजार है जो आजकल गिरहाको को तरस रहा है परिवेन ववस्ता खराब होने के कारण यहां कारोबार पिट गया है मैं नर्जन कुमार गर्ड व्यापार मंदर प्रवक्ता ब्लासपुर आप सभी को नमश्कार करता हूँ और यह जो ब्लासपुर नगरी है बहुत पहले से है और अंग्रेजियों के जमाने की बसाईव नगरी है यहां पर प्राचिन किला है जो की दिल्ली बार तक उसका रस्ता जाता था पहले और यह नगरी जो इस टाइम व्यापारी दर्ष्टी से कापी पिछड़ रही है इसके पिछड़ने का कारण जो है यहां से जो ग्रेटर नोड़ा कासने तक बसे जाती थी वो गवर्मेंट न बंद कर दी है और हमारी मांग है कि गवर्मेंट उन बसों को चलाए जिससे की इस्चेतर का अविकास हो और ब्यापार सविया पारी भाईयों का गुल जार हो और इस फिरोजब बासी बिलासपूर से बोल रहा हूं ग्रेटर लोड़ा से बस आग रही थी दिनकोर तक अब वो बंद हो कि अलिब्की बस चालू हो नीचे यह परिवाहन वैवस्था के कारण इहां का कारोबार फिछल भाई है विल्कुल मामला खता ना बाजर बिलकुल खाली मारा जीर जी chains ब्यापार उन्नती पकड़ेगा अब आस तुर में बसे नहीं कारोबार ठप्थे इससे पहले नवड़ाई बश्चल दी थी कारोबार बहुत अच्छा था अजब से बसे मन्दूई है कारोबर नहीं है आप यह मांग करोगे का बसे चलाई जाए बसे चलाई जाए परिवायन अबस्ता ठीम होने के ना होने के कारोबार पिट रहा है कारोबार ठप्थे इससे पहले है आप